ओम स्री गनेश आयनामा दोस्तों मीन रासी का चार नॉम्बर गुरुवार का दिन कैसा रहेगा और आज के दिन क्या-क्या उपाय करने होंगे और कौन-कौन सी सावधानिया रखनी होंगी किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से नुकसान होगा बिजनेश कैसा रहेगा व्यापार कैसा रहेगा और आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी घर परिवार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पून जानकारी हम आपको देंगे दोस्तों वीडियो आगे बढ़ानी से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को जरूर दबाएं जिससे आप तक समय समय पर पहत्पून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों का आज का दिन दोस्तों आपका दिन सांदार रहेगा कारोबार में आपको फायदा हो सकता है लेकिन आपको अपने खर्चों पर कंट्रोल रखना होगा आपके सूचेवे काम पूरे होंगे जिया दोस्तों आपके काम से जीवन साथी प्रसंद हो सकते हैं ओफिस में आपको कोई नई बड़ी जीमेदारी मिल सकती है आज आप पर काम के बूझ की अधिक्ता हो सकती है जिसकी वज़े से आप ठकान महसूस करेंगे लेकिन आप सारी चीजों को बहतर तरीके से समाल लेंगे आपको लेन देन से फायदा भी हो सकता है किसी काम में अनुबहवी की सला आपके लिए बहतर साबित हो सकती है जिया दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में आप जो भी काम करें काफी सोच समधिकर करें हो सके तो किसी वरिष्ट की सला वस्ते लें बोलने से पहले थोड़ा सोच लें कहीं ये बात सामने वाले को बुरी ना लगे आज जीवन साती से अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके विवसाय और केरियर के बारे में आपका आर्थिक पक्ष पहली क्या पेक्षा और मजबूत होगा व्यापारी वर्क को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा ध्यान अपने केरियर को आगे बढ़ाने में रहेगा कारिये चित्र में आपको अच्छी खासी सफलता भी मिल सकती है जियां दोस्तो विश्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आप परिवार वालों के साथ कहीं गूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं परिवार की रिष्टों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का अशिर्वात आपको प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसे इसने बढ़ेगा प्यार बढ़ेगा घर परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आपको अपने वरोधियों से बचकर रहना होगा जीवन साथी के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भाव हो सकते हैं विवाई जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आपका जीवन साथी आपकी मदद के लिए तैयार रहेगा जीवन साथी को लाबगा और सरप्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात दोस्ती में भी बदल सकती है दामपते जीवन काफी प्रेमपूर्ण बना रहेगा जिया दोस्तों आपका स्वास्त कैसरेगा स्वास्वंदी समस्याओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना व्यायाम करें जिससे पेरों और हातों में सूजन और दर्द की समस्या से बचा सके ये समस्याओं मौसम परिवर्तन से उत्पन हो सकती है आपके लिए भैतर होगा नियमित योग करें वियायाम करें प्रणायाम करें और पूर्ण रूप से स्वस्त्र आएं दोस्तो आज आप ये उपाये वष्या करें विश्नु भगवाण को नारियल अर्पित करें और नारियल और मिस्री का प्रसाद भी बाटें और 108 बारी समंत्र का जाप करें ओम नमो भगवते वासुदेवाए ओम नमो भगवते वासुदेवाए इस प्रकार उपाय करने से आपकी मनो काम नए पूरी होंगी दोस्तो आपको भगवान विश्णू का सिर्वात प्राप्त हो कमेंट में जे विश्णू और से लिखें धन्यवाद दोस्तो आपका दिन सुब और मंगल में हो